दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Aarogya_cp में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अश्वगंधा चूर्ण के बारे में। अश्वगंधा चूर्ण का हमें इस्तेमाल कैसे करना है और किन किन रोगों में हम अश्वगंधा चूर्ण का इस्तेमाल कर सकते हैं। अधिकतर लोग दुर्बलता को दूर करने के लिए और शरीर को ताकत प्राप्त करने के लिए अश्वगंधा चूर्ण का इस्तेमाल करते हैं और अश्वगंधा हमारी आसानी से मार्केट में उपलब्ध भी होती है। यह पतंजलि का पैक मैं ले रखा हूँ, ये सौ ग्राम का पैक है और इसकी कीमत पचासी रुपये है। अश्वगंधा चूर्ण ताकत देने के अलावा भी बहुत सारे ऐसे रोग हैं जिनमें अश्वगंधा चूर्ण का हम इस्तेमाल कर सकते हैं। आज मैं कुछ ऐसे ही चीज़ों को आप लोगों को बताऊंगा कि ताकत प्राप्त करने के अलावा हम अश्वगंधा चूर्ण का इस्तेमाल किन किन रोगों में कर सकते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं पालित्य रोग में। पालित्य में मतलब जो सर का बाल असमय सफ़ेद हो जाता है उसे आयुर्वेद में पालित्य रोग कहते हैं। तो जिनके भी बाल असमय सफ़ेद हो गए हैं वह दो से चार ग्राम अश्वगंधादि चूर्ण आता है उसका सेवन करें। ऐसा करने से उनका जो बाल होता है वो सफ़ेद नहीं होगा और अगर सफ़ेद हो गया है तो वो फिर से ठीक हो जाएगा। पालित्य रोग भी होता है जिसमें बाल असमय गिरने लगते हैं, उसमें भी हमारा अश्वगंधा चूर्ण काम में आता है। यदि किसी को आँखों की समस्या होती है तो उसमें भी अश्वगंधा चूर्ण दो ग्राम और दो ग्राम धात्री फल चूर्ण और एक ग्राम मुलेठी चूर्ण, इन तीनों को मिलाकर एक चम्मच प्रातः सायं जल के साथ अगर सेवन करेंगे तो इससे हमारी नेत्र ज्योति बढ़ती है। अगर अश्वगंधा चूर्ण कोई भी व्यक्ति दो से चार ग्राम की मात्रा में एक साल तक सेवन करे तो इससे उसका जो शरीर होता है वो पुष्ट होगा, यानी कि उसके शरीर से दुर्बलता जो है वो दूर हो जाएगी। और भी अगर हमारे शरीर को पोषण नहीं मिल रहा है, पोषण प्राप्त करने के लिए छः ग्राम अश्वगंधा चूर्ण लेना है और समान भाग में मिश्री और मधु मिलाकर उसमें जो है दस ग्राम तक गाय का घी मिलाना है। और शीतल काल में यानी कि जो ठंड का समय होता है उसमें जो चार महीने होते हैं, चार महीने इसका सेवन करना है। इससे जो है शरीर को पोषणता प्राप्त होगी। मेन जो अश्वगंधा चूर्ण होता है वो इसकी जड़ों का ही बनाया जाता है। अश्वगंधा की जो जड़ें होती हैं उन्हीं का अश्वगंधा चूर्ण बनाया जाता है। बहुत ही अच्छा कार्य होता है अश्वगंधा की जड़ों का। और ये एंटी डिप्रेशन भी होती है। अगर कोई व्यक्ति डिप्रेशन में है तब भी अगर अश्वगंधा का चूर्ण का सेवन करता है तो उसको निश्चित रूप से लाभ होगा। अश्वगंधा हमारा बहुत ही अद्भुत औषधि है। चीन में एक औषधि आती है जिंगसिंग करके, जिसे बहुत ताकतवर औषधि माना जाता है। ठीक उसी प्रकार हमारी जो अश्वगंधा चूर्ण है ये भी काम करती है। और इसकी अगर जड़ों का हम लोग पाउडर यूज़ करते हैं तो दुर्बलता जो है शरीर से दूर चली जाती है। अगर हम दो से चार ग्राम की मात्रा में अश्वगंधा चूर्ण एक साल तक कंटिन्यू अगर सेवन करें तो हमें बेहद ही लाभ होगा। जो शरीर में दुर्बलता रहेगी वो दूर हो जाएगी और शरीर काफ़ी ताकतवर बनेगा। इसके अलावा भी कई सारे ऐसे उपयोग हैं कि हम अश्वगंधा चूर्ण का यूज़ कर सकते हैं, जिसमें अश्वगंधा चूर्ण रसायन के नाम से भी जाना जाता है आयुर्वेद में। रसायन वह होता है जो बुढ़ापा नहीं आने देता और शरीर को बलवान और युवावस्था में बनाए रखता है। यह पुष्टिकारक होता है अश्वगंधा चूर्ण और हमारे शुक्र को बढ़ाता है और हमारी जितनी धातुएं होती हैं, धातुओं को भी हमारे बढ़ाता है और हमें काफ़ी ज़्यादा बल प्रदान करता है। इसलिए अश्वगंधा चूर्ण का इस्तेमाल अधिकतर लोग करते हैं। आप भी अश्वगंधा चूर्ण का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई दुर्बलता है या शुक्र की कमी है तो आप अश्वगंधा चूर्ण का इस्तेमाल कर सकते हैं। यह बेहद ही लाभदायक औषधि है और इसका सेवन करने से निश्चित रूप से आप लोगों को लाभ मिलेगा। दोस्तों, ऐसे ही इंटरेस्टिंग और जड़ी बूटी से संबंधित वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक और जड़ी बूटी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।